हेलो दोस्तों, Tayari Karlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य का practice set 20। जैसा कि पिछली वीडियोस में हमने 1 से 19 तक के सेट देख लिए थे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और इस वीडियो के अंत में जो सवाल आपसे पूछा जाता है उस सवाल का जवाब जरूर से जरूर दें। दोस्तों, आप हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट tayarikarlo को भी फॉलो कर सकते हैं। उसमें आप अपने सुझाव, अपनी प्रॉब्लम या जो भी आपकी समस्या है वह शेयर कर सकते हैं और हमें सजेशंस भी दे सकते हैं। तो दोस्तों, पूरी वीडियो के साथ बने रहें और Tayari Karlo के साथ तैयारी करते रहें। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी किस शब्द की है? ऑप्शन है आ अधर्म, बा अधर्म, सा अधर्म या फिर ऑप्शन दा अधर्म। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा अधर्म। अधर्म शुद्ध वर्तनी का शब्द है। अगला प्रश्न है, मनोयोग। मनोयोग का सही संधि विच्छेद क्या है? मनोयोग का सही संधि विच्छेद बताना है। ऑप्शन आ मनोह प्लस योग, बा मनः प्लस योग, सा मनः प्लस आयोग या फिर ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा मनः प्लस योग मनोयोग। यह सही संधि विच्छेद है। अगला प्रश्न है, पथ पथ्य। पथ पथ्य युग्म का अर्थ है। ऑप्शन आ रास्ता रोगी का भोजन, ऑप्शन बा रोगी का भोजन रास्ता, ऑप्शन सा मत भोजन या फिर ऑप्शन दा कोई नहीं। पथ पथ्य युग्म का सही अर्थ है ऑप्शन आ रास्ता रोगी का भोजन। अगला प्रश्न है, भवन भुवन। भवन भुवन युग्म का अर्थ है। ऑप्शन आ घर जगत, ऑप्शन बा मकान संसार, ऑप्शन सा घर सुंदरवन या फिर ऑप्शन दा उपर्युक्त सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा मकान संसार। भवन भुवन युग्म का अर्थ मकान संसार है। अगला प्रश्न है, सम्राज्ञी। सम्राज्ञी का पुल्लिंग क्या होगा? पुल्लिंग बताना है सम्राज्ञी का। ऑप्शन आ साम्राज्य, ऑप्शन बा समाज, ऑप्शन सा सम्राट या फिर ऑप्शन दा संभ्रांत। संभ्रांत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा सम्राट। सम्राज्ञी का पुल्लिंग सम्राट है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी पश्चिमी हिंदी इनमें से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? ऑप्शन आ कौरवी, बा मारवाड़ी, सा बुंदेली या फिर ऑप्शन दा कन्नौजी। कौन सी नहीं है? इसका उत्तर है ऑप्शन बा मारवाड़ी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। अगला प्रश्न है, जिसका कोई शत्रु ना जन्मा हो, जिसका कोई शत्रु ना जन्मा हो के लिए एकल शब्द बताना है। ऑप्शन है आ शत्रुहंता, बा शत्रुघ्न, सा अजात शत्रु या फिर ऑप्शन दा शत्रुनाशक। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा अजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु ना जन्मा हो का एकल शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शब्द का पुल्लिंग नहीं होता है? नीचे किस शब्द का पुल्लिंग नहीं होता है? ऑप्शन आ गाभिन, बा गर्भवती, सा सौत या फिर ऑप्शन दा उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है दा उपरोक्त सभी। जितने भी ऊपर शब्द दिए गए हैं इनमें से किसी भी शब्द का पुल्लिंग नहीं होता है। अगर ये आते हैं तो आपको पुल्लिंग इनमें से किसी का नहीं होता है। अगला प्रश्न है, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जावे वीर अनेक। प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन है? जो प्रस्तुत पंक्ति दी हुई है इसके रचनाकार कौन है? ऑप्शन आ सत्यनारायण पांडे, बा माखनलाल चतुर्वेदी, ऑप्शन सा सोहनलाल द्विवेदी या फिर ऑप्शन दा बालकृष्ण शर्मा नवीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा माखनलाल चतुर्वेदी। यह पंक्ति कई बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, प्रसून का पर्यायवाची क्या होगा? प्रसून का पर्यायवाची बताना है। ऑप्शन आ वृक्ष, बा पुष्प, सा चंद्रमान या फिर ऑप्शन दा अग्नि। प्रसून का पर्यायवाची सही उत्तर है ऑप्शन बा पुष्प। प्रसून का पर्यायवाची पुष्प। अगला प्रश्न है, धोबी, धोबी शब्द का बहुवचन है। ऑप्शन आ धोबियां, ऑप्शन बा धोबिये, ऑप्शन सा धोबी या फिर ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा धोबी शब्द का बहुवचन धोबी ही होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? ऑप्शन है नीचे कौन सा शब्द अशुद्ध है? ऑप्शन आ सारथी, बा कामायनी, सा उज्ज्वल या फिर ऑप्शन दा कवयित्री। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा उज्जवल, क्योंकि उसमें एक जा नहीं लगा है। अगला प्रश्न है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग ऑप्शन आ सूर्याणी, ऑप्शन बा सूर्यायी, ऑप्शन सा सूर्या या फिर ऑप्शन दा सूर्यो। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा सूर्या। सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग सूर्या है। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को इस नाम से भी अभिहित किया जाता है। किस नाम से? नीचे ऑप्शन है, ऑप्शन आ जीवनी काल, ऑप्शन बा गद्य काल, ऑप्शन सा पद्य काल या फिर ऑप्शन दा संस्मरण काल। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा गद्य काल के नाम से अभिहित किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? नीचे शब्द दिए हैं, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? ऑप्शन आ ईर्ष्या, बा ईर्षा, सा ईर्षा या फिर ऑप्शन दा ईर्ष्या। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन दा ईर्ष्या शब्द की वर्तनी शुद्ध है। अगला प्रश्न है, नायक, नायक शब्द का विच्छेद होगा। नायक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन आ नेह प्लस यक, बा नेह प्लस अक, सा नय प्लस अक या फिर ऑप्शन दा नय प्लस आक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा नय प्लस अक नायक शब्द का संधि विच्छेद है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? नीचे ऑप्शंस हैं, कौन सी भाषा है जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? ऑप्शन आ गुजराती भाषा, ऑप्शन बा उड़िया भाषा, ऑप्शन सा मराठी भाषा या फिर ऑप्शन दा सिंधी भाषा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा मराठी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अगला प्रश्न है, इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन कौन सा है? ऑप्शन आ ढ़, बा ड़ा, ऑप्शन सा ड़ा या फिर ऑप्शन दा ज्ञा। तो इसका सही उत्तर है संयुक्त व्यंजन है ऑप्शन दा ज्ञा। अगला प्रश्न है, चे धन अन, चे प्लस अन की संधि है। ऑप्शन आ चयन, ऑप्शन बा चयन, ऑप्शन सा चयन या फिर ऑप्शन दा चयन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा चयन।
अगला प्रश्न है कवि पुंगव। कवि पुंगव का समास विग्रह है। ऑप्शन आ कवि में पुंगव श्रेष्ठ, ऑप्शन बा कवि द्वारा पुंगव, ऑप्शन सा कवि को पुंगव या फिर ऑप्शन दा कवि से पुंगव। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन आ कवि में पुंगव श्रेष्ठ। यह सबसे श्रेष्ठ समास विग्रह है, बाकी सभी भी हैं लेकिन यह सबसे श्रेष्ठ है। अगला प्रश्न है इनमें से कौन भरत मुनि के रस सूत्र का व्याख्याकार है? ऑप्शन है आ, कौन है? ऑप्शन आ मम्मट, बा भट्ट लोल्लट, सा भामा या फिर ऑप्शन दा क्षेमेंद्र। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा भट्ट लोल्लट। अगला प्रश्न है रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन आ श्लेष, बा यमक, ऑप्शन सा भ्रांतिमान या फिर ऑप्शन दा दृष्टांत। तो कौन सा अलंकार है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन आ श्लेष अलंकार है। अगला प्रश्न है अनुदान। अनुदान शब्द में समास है, कौन सा समास है? ऑप्शन आ अवयवी भाव समास, ऑप्शन बा द्वंद्व समास, ऑप्शन सा द्विगु समास या फिर ऑप्शन दा तत्पुरुष समास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन आ अवयवी भाव समास है। अनुदान शब्द में अवयवी भाव समास है। अगला प्रश्न है यशोदा। यशोदा शब्द में संधि है, कौन सी संधि है? ऑप्शन आ व्यंजन संधि, बा विसर्ग संधि, सा गुण संधि या फिर ऑप्शन दा दीर्घ संधि। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा विसर्ग संधि है। अगला प्रश्न है जिसका कोई आदि और अंत ना हो। जिसका कोई आदि और अंत ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है, कौन सा है? ऑप्शन आ अवैध, बा शाश्वत, ऑप्शन सा नैष्टिक या फिर ऑप्शन दा सर्वज्ञ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा शाश्वत। अगला प्रश्न है संतोष। संतोष शब्द का पर्यायवाची शब्द है, कौन सा है? ऑप्शन आ इत्मीनान, ऑप्शन बा सम, ऑप्शन सा अनुरूप या फिर ऑप्शन दा संगम। इसका सही उत्तर है संतोष शब्द का पर्यायवाची ऑप्शन आ इत्मीनान है। अगला प्रश्न है एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय आत्मा नाम से कविता की रचना किसने की है? ऑप्शन आ मैथिली शरण गुप्त ने, ऑप्शन बा सोहनलाल द्विवेदी ने, ऑप्शन सा माखनलाल चतुर्वेदी ने, या फिर ऑप्शन दा बालकृष्ण शर्मा नवीन ने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा माखनलाल चतुर्वेदी जी ने की है। अगला प्रश्न है, अज्ञेय, अज्ञेय की कौन सी रचना यात्रा पर आधारित है? अज्ञेय जी की कौन सी रचना जो यात्रा पर आधारित है? ऑप्शन आ एक बूंद सहसा उछली, बा आत्मनेपद, ऑप्शन सा बावरा अहेरी, या फिर ऑप्शन दा जयदोल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन आ एक बूंद सहसा उछली, अज्ञेय जी की यात्रा पर आधारित रचना है। अगला प्रश्न है, डिस्पैरिटी, डिस्पैरिटी के लिए मानक हिंदी शब्द है कौन सा है? ऑप्शन आ समिति, ऑप्शन बा असमानता, ऑप्शन सा विस्थापित, या फिर ऑप्शन दा मानार्थ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा असमानता। डिस-, डिस्पैरिटी के लिए मानक शब्द है असमानता। अगला प्रश्न है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी पंक्ति है? ऑप्शन आ संत दादू दयाल की, ऑप्शन बा रैदास जी की, ऑप्शन सा संत पीपा की, या फिर ऑप्शन दा संत पलटू दास जी की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा रैदास जी की है। दोस्तों, हम अब कुछ मुहावरे और लोकोक्तियों के बारे में ज्ञान प्राप्त करते हैं। इस पर हम अलग से एक वीडियोस लेकर आएंगे। पहला मुहावरा है जलती आग में घी डालना, जिसका अर्थ है झगड़ा बढ़ाना। इसका अगर प्रयोग देखें तो है उनके बीच पहले से ही झगड़ा हो रहा था, तुमने और जलती आग में घी डाल दिया। अगला मुहावरा है जली कटी सुनाना, जिसका अर्थ है बेइज्जती करना। इसका प्रयोग है सुमेश ने अपने छोटे भाई को बहुत जली कटी सुनाई। अगला मुहावरा है जहर का घूंट पीना। जहर का घूंट पीने का अर्थ है क्रोध को रोकना। इसका प्रयोग है उसने अपने भाई को बहुत जली कटी सुनाई पर वह जहर का घूंट पीकर रह गया। अगला मुहावरा है जी की जी में रहना, जिसका अर्थ है इच्छा पूरी ना होना। प्रयोग है मैंने चाहा था कि मैं अपने सपनों को पूरा करूंगी पर मेरी जी की जी में रह गई। अगला मुहावरा है खटाई में पड़ना। खटाई में पड़ने का अर्थ है टल जाना, जिसका प्रयोग है आज यह काम नहीं होगा, यह काम तो अब खटाई में ही पड़ेगा। अगला मुहावरा है खाला जी का घर, जिसका अर्थ है आसान काम। प्रयोग देखेंगे, यह काम तो मेरे लिए खाला जी के घर के बराबर है।
अगला मुहावरा है खिचड़ी पकाना। खिचड़ी पकाने का अर्थ है गुप्त रूप से संयंत्र षड्यंत्र रचना, जिसका प्रयोग है मुझे आखिर समझ नहीं आता कि इन दोनों में क्या खिचड़ी पक रही है। अगला मुहावरा है खून का घूंट पीना, जिसका अर्थ है क्रोध को अंदर ही अंदर सहना। इसका प्रयोग है उसने इतनी जली कटी सुनाई लेकिन वह तो खूंट खून का घूंट पीकर रह गया। अगला मुहावरा है चकमा देना। चकमा देना का अर्थ है धोखा देना। प्रयोग है ठग दुकानदार को चकमा देकर हार उठाकर ले गए। अगला मुहावरा है चंगुल में आना। चंगुल में आने का अर्थ है वश में आना। इसका प्रयोग है जब वो मेरे चंगुल में फंस जाएगा तब मैं उसे देखूंगा। अगला मुहावरा है चंडाल चौकड़ी। चंडाल चौकड़ी का अर्थ है बुरे लोगों का समूह। इसका प्रयोग है उसे अपनी चंडाल चौकड़ी में ही मज़ा आता है, वह घर क्यों आएगा। यह चंडाल चौकड़ी का प्रयोग है। अगला मुहावरा है जमीन पर पैर ना रखना। जमीन पर पैर ना रखने का अर्थ है घमंड करना। प्रयोग है वह इतना अमीर हो गया है कि जमीन पर पैर ही नहीं रखता। अगला मुहावरा है खून सूखना। खून सूखने का अर्थ है डर जाना, जिसका प्रयोग है भूत को देखते ही उसका खून सूख गया। अगला मुहावरा है खून सफ़ेद हो जाना। खून सफ़ेद हो जाने का अर्थ है दया ना रह जाना। अर्थ है, इसका प्रयोग है उसका अब खून सफ़ेद हो गया है, वह अब तुम्हारी जज्बाती बातों को समझ नहीं पाएगा। अगला मुहावरा है गड़े मुर्दे उखाड़ना। इसका अर्थ है पुरानी बातें याद करना। इसका प्रयोग है मेरी दीदी जी हर बात में गड़े मुर्दे उखाड़ने लगती हैं। अगला मुहावरा है गागर में सागर भरना। गागर में सागर भरने का अर्थ है कम शब्दों में अधिक कहना, जिसका प्रयोग है स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री जी का भाषण गागर में सागर था। अगला मुहावरा है घर सिर पर उठाना। घर सिर पर उठाने का अर्थ है बहुत शोर मचाना। इसका प्रयोग है बच्चों ने तो घर सिर पर उठा लिया था। अगला मुहावरा है चुल्लू भर पानी में डूब मरना। चुल्लू भर पानी में डूब मरने का अर्थ है लज्जित होना। इसका प्रयोग है अपनी माताजी को गाली देने के अपराध में उसे चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए।
अगला मुहावरा है चिकना घड़ा होना। चिकना घड़ा होने का अर्थ है बेशर्म होना। प्रयोग है भावना को चाहे जितना भी डांटो परंतु वह तो चिकना घड़ा है। अगला मुहावरा है चार चांद लगाना। चार चांद लगाने का अर्थ है शोभा बढ़ाना। इसका प्रयोग है मेरे मित्रों के उत्सव में शामिल होने से उत्सव में चार चांद लग गए। अगला मुहावरा है गुदड़ी का लाल। गुदड़ी का लाल गरीब परिवार में जन्मा गुणी व्यक्ति, गरीब परिवार में जन्मा गुणी व्यक्ति, जिसका प्रयोग है लाल बहादुर शास्त्री गुदड़ी के लाल थे। अगला मुहावरा है गड्ढे खोदना, जिसका अर्थ है साजिश करना। इसका प्रयोग है जो लोग दूसरों के लिए गड्ढे खोदते हैं वो उसमें खुद गिरते हैं। अगला मुहावरा है गहरी छन्ना। गहरी छन्ना मतलब पक्की दोस्ती होना, अर्थ है पक्की दोस्ती होना। इसका प्रयोग है इन दोनों इन दोनों राम और श्याम में गहरी छन्नी रही है। अगला मुहावरा है गांठ बांधना, अर्थ है याद रखना। इसका प्रयोग है पिताजी की बात गांठ बांध लो, नहीं तो बाद में बहुत पछताओगे। अगला मुहावरा है घास खोदना। घास खोदने का अर्थ है व्यर्थ समय गंवाना। इसका प्रयोग है तुम लोग ये घास खोदना बंद करो और घर के काम में हाथ बटा लो। अगला मुहावरा है घाव पर नमक छिड़कना। घाव पर नमक छिड़कने का अर्थ है दुखी को और दुखी करना। इसका प्रयोग है एक तो उसका भाई मर गया है और ऊपर से तुम उसके घाव पर नमक छिड़क रहे हो। अगला मुहावरा है घर का भेदी लंका ढाए। घर का भेदी लंका ढाए का अर्थ है आपसी फूट से भेद खुलना। प्रयोग है एक व्यक्ति पहले कांग्रेस में था, अब जनता पार्टी में है, तो सही कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए। अगला मुहावरा है गिरगिट की तरह रंग बदलना। गिरगिट की तरह रंग बदलने का अर्थ है जल्दी विचार बदलना। प्रयोग है लक्ष्मण की बात का क्या भरोसा, वह तो गिरगिट की तरह रंग बदलता है। अगला मुहावरा है गुड़ गोबर करना। गुड़ गोबर करने का अर्थ है बना हुआ काम बिगाड़ देना। बना हुआ काम बिगाड़ देना इसका प्रयोग है मैंने उसे बहुत समझकर तैयार किया था, लेकिन तुमने सारा गुड़ गोबर कर दिया।
अगला मुहावरा है गुल खिलाना। गुल खिलाने का अर्थ है अनोखे काम करना, जिसका प्रयोग है तुमने ऐन मौके पर ऐसा गुल खिला दिया। अगला मुहावरा है गाजर मूली समझना। गाजर मूली समझने का अर्थ है छोटा समझना। इसका प्रयोग है हम अपने दुश्मनों को गाजर मूली समझते हैं। अगला मुहावरा है घुटना टेक देना। घुटना टेक देने का अर्थ है हार मानना। इसका प्रयोग है भारतीय लोगों ने विदेशियों को इतना सताया कि उन्होंने अपने घुटने टेक दिए। अगला मुहावरा है घुला घुला कर मारना। इसका अर्थ है सताकर मारना। इसका प्रयोग है रामू ने अपने दोस्त को घुला घुला कर मारा। रामू ने अपने दोस्त को घुला घुला कर मारा। अगला मुहावरा है घर फूंक कर तमाशा देखना। घर फूंक कर तमाशा देखने का अर्थ है अपना ही नुकसान करके खुश होना। इसका प्रयोग है तुमने अपने मजे के लिए एक तो घर फूंक दिया और तमाशा देख रहे हो। अगला मुहावरा है घोड़े बेचकर सोना। घोड़े बेचकर सोने का अर्थ है निश्चिंत होना। इसका प्रयोग है बेटी तो ब्याह दी, अब क्या घोड़े बेचकर सोओ। अगला मुहावरा है घी के दिए जलाना। घी के दिए जलाने का अर्थ है खुशी मनाना। इसका प्रयोग है श्री रामचंद्र जी ने जब अयोध्या में प्रवेश किया तो जनता ने घी के दिए जला जलाकर उनका स्वागत किया। यह था घी के दिए जलाना, खुशी मनाना। अगला मुहावरा है घर का ना घाट का, जिसका अर्थ है बेकार। प्रयोग है अभी की नौकरी तो छूटी, उसके माँ बाप ने भी घर से निकाल दिया, वह तो ना घर का रहा और ना ही घाट। दोस्तों आज का सवाल है रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए प्राप्त हुआ था? यह सवाल व्याख्याता परीक्षा में पूछा जा चुका है, जिसके ऑप्शन है ए रश्मिरथी पर, ऑप्शन बी परशुराम की प्रतीक्षा पर, ऑप्शन सी कुरुक्षेत्र पर या फिर ऑप्शन डी उर्वशी पर। दोस्तों अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपना जवाब कमेंट कर दीजिए। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Tayari Karlo चैनल को। अगली वीडियोस में हम ऐसे ही कुछ और महत्वपूर्ण सवाल लेकर आएंगे। Thank you for watching this video.